Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात करने वाले हैं एग्ज़ाम फॉर्म्स के बारे में। अगर आप patliputra university के स्टूडेंट हैं, चाहे पार्ट वन के हों, पार्ट टू के हों या फिर पार्ट थ्री के हों, स्टूडेंट्स आपको बता दें सेशन यहाँ पे इक्कीस चौबीस और यहाँ पे बीस तेईस और उन्नीस बाईस सेशंस के बारे में बात हो रही है। और अगर आप सभी स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म्स का वेट कर रहे हैं तो क्या कुछ नए अपडेट्स निकल के आए हुए हैं patliputra university से, सभी के बारे में बात करने वाले हैं आज इस वीडियो में। इसलिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और ख़ासकर दो सेशन के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि दो सेशन का स्टूडेंट्स का अभी तुरंत रिजल्ट निकला है। सेशन जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता है उन्नीस बाईस सेशन पार्ट टू का आप लोग का रिजल्ट आ गया था होली से दो दिन पहले, और कल सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे पार्ट वन का, यानी कि कल सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे जो बीस तेईस पार्ट वन का रिजल्ट है उसको भी रिलीज़ कर दिया गया है। और स्टूडेंट्स जो खासकर अभी तक रजिस्ट्रेशन करा रहे थे यहाँ पे इक्कीस चौबीस के स्टूडेंट्स सभी के एग्ज़ाम फॉर्म्स कब फिल होंगे नेक्स्ट सेशन के, सभी के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। इसलिए सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को उससे पहले बता दें कि हमारे इस चैनल पे patliputra university से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट्स सबसे पहले दिए जाते हैं। अगर अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाए, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे इस चैनल को। और अभी तक वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। आगे बढ़ते हैं, सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि तीनों सेशंस के यहाँ पे जो फाइनली दो सेशंस के स्टूडेंट्स रिलीज़ यहाँ पे रिजल्ट्स का वेट कर रहे थे, वो दोनों सेशंस के स्टूडेंट्स का रिजल्ट रिलीज़ कर दिया गया है। दोनों सेशंस के कुछ दिन में स्क्रूटनी फॉर्म्स फिलअप होना यहाँ पे शुरू हो जाएंगे और ये सारी की सारी चीज़ें अभी जो भी स्टूडेंट्स कराना चाहते हैं वो करा लेंगे। लेकिन फाइनली अब वक्त आ गया है नेक्स्ट सेशन एग्ज़ाम फॉर्म्स का। तो सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि कब से आपका एग्ज़ाम फॉर्म यहाँ पे फिलअप होगा। अगर बात करें यहाँ पे सबसे पहले सेशन इक्कीस चौबीस की, तो एग्ज़ाम फॉर्म कब से फिलअप होगा, स्टूडेंट्स आपको बता दें कि जैसा कि पहले ही बताया जा रहा था कि आप लोग का जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो दस अप्रैल से फिलअप होगा। जैसा कि एक वायरल पोस्ट था, आप लोगों को अगर हमारे इस चैनल को पहले से फॉलो करते हैं तो आपको पता यहाँ पे पता होगा कि एक वायरल पोस्ट हमेशा से देखने को मिल रहा था सोशल मीडियाज़ पे कि दस अप्रैल से सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे तीनों सेशंस का यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप होना शुरू होगा। लेकिन स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कम चांसेस हैं कि यहाँ पे 10 अप्रैल से आप लोग का एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप होना शुरू हो, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे लेट हो सकता है। लेकिन फाइनली एक चीज़ कंफर्म यहाँ पे बताई जा सकती है आप सभी स्टूडेंट्स को, क्योंकि patliputra university द्वारा ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है आज की डेट तक कि जो कि आपके एग्ज़ाम फॉर्म को डिटरमिन कर रहा है कि आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म है उसका एग्जैक्ट डेट इस दिन भराया जाएगा। लेकिन एक चीज़ कन्फर्म है कि एग्ज़ाम फॉर्म जो है वो आप लोग का वो इसी महीने यहाँ पे भरा जाने वाला है, चाहे आप पार्ट वन के स्टूडेंट्स हो, पार्ट टू के हो या फिर पार्ट थ्री के हो। अगर इक्कीस चौबीस की बात करें तो बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कराने से छूट गए थे, तो अभी उनमें से ही बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। आप सभी स्टूडेंट्स को पता हो तो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स पार्ट वन का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराने में लगे हुए हैं। अगर बाकी दोनों सेशंस का बात करें तो यहाँ पे अभी तुरंत यहाँ पे रिजल्ट रिलीज यहाँ पे रिलीज़ किया गया है और यहाँ पे नेक्स्ट जो प्रोसेस बचता है वो एग्ज़ाम फॉर्म का रिज़ल्ट रिलीज़ हो चुका है, सभी के सभी स्टूडेंट्स नेक्स्ट पार्ट में जा चुके हैं, यानी कि आपका जो उन्नीस बाईस सेशन था वो पार्ट थ्री हो चुका है और जो आपका बीस तेईस सेशन था वो पार्ट टू हो, यहाँ पे पार्ट टू हो चुका है, क्योंकि बीस तेईस का यहाँ पे पार्ट वन का रिजल्ट कल रिलीज़ कर दिया गया है। तो ऐसे में इन दोनों सेशंस का भी बताया जा रहा था कि दस अप्रैल को सभी स्टूडेंट्स का एग्जाम फॉर्म जो है वो शुरू होने वाला है। तो ऐसे में स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कम चांसेस है कि आप लोग का दस तारीख एग्जैक्ट से आप लोग का आप लोग का यहाँ पे एग्जाम फॉर्म शुरू होगा। लेकिन स्टूडेंट्स आप लोग को बता दें कि बारह से तेरह तारीख तक आप लोग का एग्जाम फॉर्म एग्जैक्टली आपको जो लिंक्स है वो अवेलेबल मिलना शुरू हो जाएंगे patliputra university की ऑफिशियल वेबसाइट पे। और यहाँ पे आप लोग देखिए, सबसे पहले स्टूडेंट्स को बता दें कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से भरे जाते हैं एग्ज़ाम फॉर्म, और सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि क्या-क्या चीज़ें लगती हैं। सभी के ऊपर एक डिटेल वीडियो भी आने वाली है हमारे इस चैनल पे, जो जो चीज़ें लगती हैं। और सबसे पहले देखिए, सभी स्टूडेंट्स को कुछ दिनों पहले एक और यहाँ पे नोटिस दिखाया गया था, जिसमें कि एक आप लोग को नोटिस दिखाया गया था जिसमें इससे पहले ही डिटरमिन किया गया था patliputra university के द्वारा कि इतना इतना पैसा आप लोग का दस अप्रैल से लगने वाला है, आप लोग का दस अप्रैल से एग्ज़ाम फॉर्म भराने वाला है। और वो जो नोटिस था वो स्टूडेंट्स बिल्कुल फेक था, और क्योंकि उसमें सारा का सारा यहाँ पे कास्ट कैटेगरी वाइज अलग अलग फीस लगता है, ये बात कंफर्म है। सभी स्टूडेंट्स इस बात को ध्यान लें, ध्यान से सुन लें कि जितना भी आपका कास्ट कैटेगरी है सबके मुताबिक कॉलेजेस में अलग-अलग तरह से आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म का फ़ी है वो लगने वाला है। आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपके लिए अलग एक फ़ीस रखी गई है, चाहे आप जनरल से हों, बी सी वन से हों, बी सी टू से हों, S C, S C, S T या फिर इन सभी किसी भी कैटेगरी से हों, आपका अलग-अलग यहाँ पे फ़ी लगने वाला है। तो स्टूडेंट्स अभी तक ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है patliputra university के द्वारा, लेकिन जैसे ही जारी किया जाएगा उसमें सारा कुछ यहाँ पे बताया जाएगा कि आपका ये डॉक्यूमेंट्स लगने हैं, उसके बाद इस कास्ट कैटेगरी वाइज आपका इतना इतना यहाँ पे पैसा लगने वाला है। सभी के अपडेट्स आपको हमारे इस चैनल पे देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन अभी इस आप लोग इस मौके पे यहाँ पे समझ लीजिए कि अपने अपने डॉक्यूमेंट्स आप लोग रेडी कर लें, क्योंकि अप्रैल में सिर्फ और सिर्फ आप लोग का एग्ज़ाम फॉर्म ही फिल फिलअप होने वाला है, क्योंकि पूरा का पूरा जो patliputra university है पूरा under graduate full exam form के ऊपर बेस्ड होने वाला है पूरा का पूरा अप्रैल मंथ। इसलिए स्टूडेंट्स अपना जो है, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं करते हैं और उनको जब एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप होता है तो वापस घूम के आना पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे छात्रों का डॉक्यूमेंट में जाति निवास आय प्रमाण पत्र होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन उनके पास होता नहीं है।
तो जो जो चीज़ें अभी तक आपको लगती हुई आई हैं सबके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दी जाएगी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कि क्या क्या आप लोग का यहाँ पे, अगर आपको वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि डॉक्यूमेंट्स के लिए वीडियो चाहिए, क्योंकि कभी भी आप लोग का यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट हो सकता है और आप लोग का अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं हुए तो आप लोग का यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स आप लोग को बता दें कि डॉक्यूमेंट्स के लिए आपको टाइम यहाँ पे आप लोग को एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए टाइम भी एक लंबा टाइम यहाँ पे यहाँ पे सात से आठ से पंद्रह दिन तक यहाँ पे दिया जाने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे घबराए नहीं, आप लोग को टाइम भी दिया जाएगा, लेकिन डॉक्यूमेंट्स आप लोग के पास कंप्लीट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और डॉक्यूमेंट्स अगर कोई कंप्लीट नहीं है तो उसको बनाने में भी थोड़ा सा यहाँ पे वक्त लगने वाला है, इसलिए अब बेटर यही है कि आप लोग का जो आप लोग का जो डॉक्यूमेंट है, जो चीज़ें लगने वाली हैं वो आपके पास पहले से रेडी हो। तो उसके ऊपर भी आप लोग का यहाँ पे पूरा का पूरा अप्रैल मंथ जो है वो पूरा फुल जो अप्रैल है वो आप लोग का यहाँ पे स्टूडेंट्स एग्ज़ाम फॉर्म के ऊपर ही जाने वाला है। बात अगर एग्ज़ाम्स की करें और एग्ज़ाम्स के साथ साथ अगर एडमिट कार्ड की करें तो स्टूडेंट्स आपको बता दें कि आप लोग का जो एडमिट कार्ड है वो अप्रैल के बाद मई में यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। खासकर और एग्ज़ाम सबसे पहले किसका होगा तो एग्ज़ाम सबसे पहले यहाँ पे पार्ट थ्री वालों का होने वाला है, यानी कि जो पार्ट थ्री सेशन उन्नीस बाईस है उनका एग्ज़ाम जो है स्टूडेंट्स पहले होने वाला है, क्योंकि अभी हाल में ही उन सभी स्टूडेंट्स का भी एग्ज़ाम हुआ है। लेकिन आपको बता दें कि उसके बाद भी सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे एग्ज़ाम पार्ट थ्री का पहले होने वाला है, उसके बाद यहाँ पे पार्ट टू सेशन बीस तेईस का होने वाला है, उसके बाद पार्ट वन का एग्ज़ाम यहाँ पे होने वाला है। हालांकि अभी उन सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि आप लोग जून यानी कि मई लास्ट और जून से पहले तक रेडी रहे, एग्ज़ाम शेड्यूल जारी हो जाएगा आप लोग का, यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स का जो एडमिट कार्ड है वो जारी हो जाएगा और फाइनली जून तक आपके सभी एग्ज़ाम्स जो है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे, चाहे आप किसी भी यहाँ पे सेशन के हों, पार्ट वन के हों, पार्ट टू के हों या फिर पार्ट थ्री के हों। तो सभी स्टूडेंट्स सभी चीज़ों को लेके यहाँ पे रेडी रहें और ख़ासकर अभी आप लोग को अप्रैल में यही करना है कि अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स एग्जाम फॉर्म्स के लिए रेडी कर लें। जैसे ही लिंक्स एक्टिवेट होते हैं आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। और अगर आप लोग के पास कोई क्वेश्चन है जो कि आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और वीडियो अगर लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में आप लोग किसी भी तरह का कोई भी सवाल रिलेटेड टू Patliputra University अपना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और ख़ासकर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें कि ऐसे किसी ग्रुप से अगर आप जुड़े हैं जहाँ पे कि Patliputra University के स्टूडेंट हैं तो वहाँ पे इस वीडियो को शेयर कर दें part one, part two, part three तीनों सेशन के स्टूडेंट्स को। और सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाएं, दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। कुछ भी आपके कॉलेजेस में होता है और आपके प्रोफेसर्स के द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा जो भी चीज़ें होती हैं, सारा कुछ वहाँ पे अपडेट शेयर किया जाता है। हज़ारों स्टूडेंट्स आपकी कॉलेजेस से जुड़े हुए हैं वहाँ पे, तो अपडेटेड रहें अपने अपने कॉलेजेस से, अपने अपने क्लासेस से।
तो वहाँ पे रिलेटेड सारी की सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। जाके ज्वाइन कर लें, दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाके जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे ही लिंक्स एक्टिवेट होते हैं एग्जाम फॉर्म्स के उन सभी चीज़ों के साथ और जो भी अपडेट आता है उसके साथ। और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाए। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट आता है patliputra university से उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।